So hey everyone, this is kd kunal। और भाई मेरे सामने आज जो गाड़ी देख रहे हो ना, वो अपनी माइक्रो सेगमेंट की एक एसयूवी है और बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस पे आ जाती है। तो भाई सामने है मेरे s presso, ये इसका टॉप एंड वेरिएंट है। अगर बात करें प्राइसिंग रेंज की तो भाई इसका बेस मॉडल स्टार्ट होता है आपका 4.29 Lakh एक्स शोरूम से। एंड ये जो वेरिएंट आप मेरे सामने देख रहे हो इसका एक्स शोरूम प्राइस 5.5 Lakh है, 5,50,000। तो इसका फुल डिटेल वीडियो होने वाला है, एंड तक वॉच करते रहें। सबसे पहले तो बोनेट देखो यार, कितनी ज़्यादा ऊंचा मिलता है। मतलब इस प्राइसिंग रेंज में आपको इतना ऊंचा बोनेट मेरे को लगता नहीं कहीं और देखने को मिलेगा। हेलोजन हेडलैम्प्स दे दिए जाते हैं, यहाँ पे इंडिकेटर्स की पोजीशन देखने को मिल जाती है। फ्रंट ग्रिल पे क्रोमिश ट्रीटमेंट, ये स्लॉट्स देखने को मिल जाएंगे आपको, ये चार। एंड सेंटर में सुजुकी का लोगो रहने वाला है। नीचे बात करें तो फॉग लैम्प्स वगैरह नहीं आते हैं इसमें, तो आप आफ्टर मार्केट देख सकते हो, अदरवाइज़ इसमें कोई ऐसी नीड नहीं है। नीचे आप देख सकते हो बोनेट भाई बहुत ज़्यादा हाइट पे, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी फील आपको दे देगा, अंदर बैठ के भी विजिबल होता है। साइड से मैं बात करूँ तो आप खुद देख सकते हो इसकी लेंथ वगैरह। यहाँ पे आपको 3565 mm तक की लेंथ मिल जाती है। और भाई इसके अगर व्हील साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो आप ये देखो, मतलब व्हील साइज़ भी कितना बढ़िया दिया गया है यार गाड़ी में। 14 इंचेस का आपको दे दिया जाता है। एंड टर्न इंडिकेटर्स फेंडर पर ही मिलते हैं। एंड अगर बात करें गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस की तो भाई 180 mm का मिल जाता है। विंडो एरिया काफ़ी बढ़िया है, यहाँ पे बॉडी कलर डोर हैंडल्स मिलने वाले हैं इस वेरिएंट में। और भाई मतलब देखो गाड़ियाँ तो बहुत हैं, पर जिस प्राइसिंग रेंज में ये आती है ना, तो ये चीज़ बहुत अच्छी हो जाती है। 27 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी हो जाती है गाड़ी की। और एक और अच्छी चीज़ इस गाड़ी में क्या मिलती है कि इसमें सीएनजी वेरिएंट भी आता है, तो उसमें आपको भाई 35 तक का माइलेज दे देती है। ओनर्स से खुद मैंने पूछा है। एंड यहाँ पे देख सकते हो आपको फिजिकली की लगा के जो है इसके बूट को ओपन करना होगा। सेंटर में सुजुकी का लोगो आपको दे दिया जाता है, s presso की बेसिंग मिल जाती है बूट डोर पे आपको। एंड ये क्रोमिश स्ट्रिप देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे हेलोजन हेड मतलब टेल लाइट्स देखने को मिल जाती हैं, इंडिकेटर्स, रिवर्स लाइट, रिफ्लेक्टर्स भी दिए जाते हैं। पीछे जो बम्पर देख रहे हो वो आपको मैट ब्लैक में मिलने वाला है। और ये देखो भाई इसका बूट स्पेस भाई बहुत ज़्यादा अच्छा है यार, मतलब इतना ज़्यादा बढ़िया इस गाड़ी के अकॉर्डिंग, मतलब बाहर से छोटी ज़रूर लगती है पर आपको अंदर बैठ के उतना फील नहीं होता जितनी ये बाहर से छोटी है गाड़ी लगती है। बाकी स्पेयर व्हील वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाता है। इसमें पार्शियल ट्री भी मिल जाती है, मतलब इस वेरिएंट में आपको तो सारे के सारे फीचर्स हैं। बाकी इसमें 2 नंबर ऑफ़ एयरबैग्स भी मिल जाते हैं, तो ठीक है सेफ्टी वाइज भी। बाकी चलते हैं गाड़ी के अंदर और बात कर लेते हैं इसके इंटीरियर में आपको क्या कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। बट उससे पहले यहाँ पे देखो मैट ब्लैक ट्रीटमेंट यहाँ पे भी मिल जाता है आपको, और पिलर बी पे भी आपको मैट ब्लैक ट्रीटमेंट मिलने वाला है। तो ये सारी की सारी चीज़ें रहने वाली हैं बाहर की। एंड यहाँ से आप फिजिकली की भी इंसर्ट कर सकते हो। तो भाई ये है डोर ट्रिम, यहाँ पे देख सकते हो फुली ब्लैक मिलती है आपको।
यहाँ पे पावर विंडोज़ के कंट्रोल आपको डोर पे नहीं मिलते हैं, वो मैं बताऊंगा अभी कहाँ पे मिलेंगे आपको। यहाँ पे मिल जाते हैं ये डोर लीवर्स, नीचे बोतल होल्डर एंड स्पीकर की पोजीशन, सारी की सारी चीज़ें। सीट को आप स्लाइड कर सकते हो, कोई भी हाइट एडजस्टेबल नहीं मिलती है s presso में। बाकी बैठ के बात करें तो सबसे पहले की को आप फिजिकली इंसर्ट करना होगा। बाकी एक चीज़ अच्छी लगी मुझे इस गाड़ी में, जो कि मतलब इसमें ये मैनुअल वेरिएंट है, यहाँ पे हेडलाइट्स लेवलर आपको मिल जाएंगे एंड उसके ऊपर यहाँ से बंद करते हैं पहले लाइट। और ये देखो भाई मिरर एडजस्टमेंट मिल जाता भाई इस गाड़ी में आपको, और क्या चाहिए मतलब यार। तो ये चीज़ बढ़िया है काफ़ी। इसके डोर को करते हैं भाई क्लोज़। तो ये देखो भाई गाड़ी हल्की हल्की सी आपको मिनी कूपर की तरह देखने में लग जाएगी, थोड़ा बहुत फील आपको दे देती है मिनी कूपर का। बाकी ये देखो मतलब अंदर से बहुत, मतलब इतना आप खुद कमेंट करके बताओ, आपको इतनी छोटी गाड़ी नहीं लग रही होगी। बाकी देखो यार बोनेट भी विजिबल होता है यार अंदर से। तो यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलता है, बीच में आपको ये मिरर मिलता है, बट आपको हाथ से ही हिलाना पड़ेगा क्योंकि इसमें कोई भी आपको एडजस्टमेंट नहीं दिया गया है डे नाइट। एंड यहाँ पे मिल जाता है आपको ये स्टीयरिंग व्हील पे steering mounted control, seven inches का ये इंफोटेनमेंट मिल जाएगा, जिसमें आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। मतलब Android Apple auto car play तक मिल जाता है यार, और क्या चाहिए इसमें। टू नंबर ऑफ़ स्पीकर्स मिल जाएंगे एंड बढ़िया है, मतलब अच्छा लगता है जिस पोजीशन पे ये लगा हुआ है। बाकी विंडो के कंट्रोल आपको डैशबोर्ड पे मिलते हैं यार, मतलब ये एरिया जहाँ पे आप देख रहे हो ये वॉल्यूम अप डाउन के कंट्रोल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। बढ़िया लगता है स्टीयरिंग व्हील भी काफ़ी। इस गाड़ी की जो हाइट आपको मिलती है ना वो भी बढ़िया मिलती है, पंद्रह सौ सत्तावन एम एम की, मतलब फिफ्टीन सिक्सटी सेवन की लगभग लगभग इतनी हाइट आपको मिल जाती है। यहाँ पे मैनुअल एसी आपको मिल जाता है, नीचे ट्वेल्व we power port देखने को मिल जाता है। एंड इस गाड़ी में आपको यहाँ पे जो है विंडो, मतलब जो एयर का कंट्रोल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। एंड ये रहा इसका gear box, five speed manual gear box देखने को मिलेगा, मैनुअल हैंड ब्रेक मिलती है। एंड यहाँ पे सीट का जो ये जो आप कवर देख रहे हो ना वो एसेसरीज़ के तौर पे आप कंपनी से ले सकते हो। तो ये था इस गाड़ी का केबिन। बाकी स्पीडोमीटर यहाँ से आप ट्रिप ए ट्रिप बी वगैरह सेट कर सकते हो, माइलेज क्या दे रही है गाड़ी वो सारे का आप यहाँ पे देख सकते हो। बाकी अभी देख सकते हो ये कुछ ऐसी थीम मिलने वाली है आपको अंदर की, सिल्वर प्लस ब्लैक एंड ये गोल सा है पूरा। एंड यहाँ पे जो है आपको ग्लव बॉक्स ठीक ठाक साइज़ का मिल जाएगा, काफ़ी ठीक स्पेस है गाड़ी में। तो चलते हैं भाई पीछे और बात कर लेते हैं इसके सेकंड रो के स्पेस एंड वहाँ पे आपको क्या कुछ कंफर्ट एंड फीचर मिलने वाले हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। एंड पता है यार मुझे इस गाड़ी की क्या चीज़ अच्छी लगी, मतलब आप इसका सीएनजी वेरिएंट लोगे ना तो आपको, जैसे आप नॉर्मल बाइक लेते हो ना कोई भी, तो उससे अच्छा आप एक कार लेके घूम सकते हो। मतलब अगर आपको शौक़ ना हो अच्छी, मतलब बुलेट आप अगर आप चलाते हो तो उससे अच्छा आप एक कार लेके घूम सकते हो। अगर आपको बारिश से बचना हो, धूप से बचना हो, तो उसके लिए ये ठीक ठाक गाड़ी हो जाती है। बाकी शहर के पर्पस पर्पस के लिए मतलब एक नंबर गाड़ी है, क्योंकि भाई शहर में पूरे दिन दौड़ाओ सीएनजी डलवा के और माइलेज भी गाड़ी अच्छा देगी, तो बढ़िया है। पीछे से कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा इस गाड़ी का केबिन।
तो ये देखो भाई, यहाँ पे सारे के सारे विंडोज़ वगैरह देख सकते हो, फिक्स्ड हेडरेस्ट आपको मिलते हैं, कोई भी एडजस्टेबल नहीं मिलता। तो ये सारी चीज़ें थी पीछे। बाकी स्पेस आप खुद देखो यार, मेरी एट सिक्स फीट है एंड यहाँ पे स्पेस देखो, बहुत सही स्पेस आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब मैंने बोला था ना, जैसी बाहर से लगती है जितनी छोटी अंदर से मुझे नहीं लगी। आराम से चार लोग कहीं भी जा सकते हैं, पांच तो नहीं बैठ पाएंगे पीछे वाली सीट पे, तीन नहीं आ पाएंगे, बट तीन लोग मतलब एडजस्ट नहीं हो पाएंगे, दो लोग आराम से बैठ जाएंगे पीछे। बाकी इंजन की बात करूँ तो इस गाड़ी में 1.0 लीटर्स का थ्री सिलेंडर इंजन आता है, जो कि के वन पॉइंट ज़ीरो जिसको आप बोल सकते हो, पेट्रोल इंजन है। सिक्सटी सिक्स बी एच पी आपको निकाल के दे देगा एंड एटी नाइन एन एम का टॉर्क। एंड माइलेज की बात करें तो पेट्रोल में twenty four point seventy six K M P L का कंपनी क्लेम करती है, तो ये भी अच्छी बात है। सिक्स सिक्स नाइन किलोमीटर तक की रेंज मिल जाती है। गाड़ी फ्रंट व्हील ड्राइव है तो बढ़िया है काफ़ी। एंड अगर आपको इस गाड़ी से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप नीचे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो, अदरवाइज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। Thank you so much for watching this video till end. And भाई बहुत ज़्यादा अच्छे डिस्काउंट चल रहे हैं गाड़ी पे, तो ज़रूर से कॉन्टैक्ट करो और भाई मेरा नाम बोलना तो ज़रूर से आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिलेगा। Thank you so much for watching this video.